इसे सन्योग कहें या कुछ और, पर हर सौ साल पर पूरी दुनिया में एक बड़ी महामारी का हमला होता है। जैसे अभी कोरोना वाइरस फैला हुआ है। महामारी फैलती चली जाती है, लोगों की मौत होती रहती है। हर सौ साल पर इनसानों को नई महामारी की दवाईयां खोजनी पड़ती हैं। ऐसा पिछले चार सो सालों से होता चला जा रहा है। आईए जानते हैं कि इन चार सो सालों में किस किस महामारी ने कितने लोगों को मारा है। 1720 में पूरी दुनिया में प्लेग फैला था। इसे Great Plague of Marsile कहा जाता है। Marsile फ्रांस का एक सहर है, फोटो में दिख रहा है। इसमें उन्होंने दिखाने की कोसिस की है कि कैसे प्लेग ने कितने लोगों को मारा था। Marsile में फैले प्लेग की वज़े से एक लाख लोग मारे गए थे। प्लेग फैलते ही कुछ महीने में 50,000 लोग मारे गए, बाकी 50,000 लोग अगले दो सालों में मारे गए। ठीक इसके 100 सालों बाद, 1820 में ACI देशों में कोलेरा ने महामारी का रूप लिया। इस महामारी ने जापान, फारस की खाड़ी के देश, भारत, बैंकॉक, मनीला, जावा, ओमान, चीन, मौरिस और सीरिया सहीत कई देशों को अपनी जकड में लिया। कोलेरा की वज़े से सिर्फ जावा में एक लाक लोगों की मौत हुई थी। सबसे ज़्यादा मौतें थाईलेंड, इंडोनेसिया और फिलिपिन्ज में हुई थी। इसके 100 साल बाद, 1920 में, स्पैनिस फ्लू फैला। वैसे ये फैला तो 1918 से ही था लेकिन इसका सबसे ज़्यादा असर हमें 1920 में देखने को मिला। कहा जाता है कि इस फ्लू की वजह से पूरी दुनिया में 1.70 करोड से लेकर 5 करोड के बीच में लोग मारे गए थे। तो अब आप सोच सकते हैं कि इस स्पैनिस फ्लू की वजह से कितनी बड़ी तादात में लोगों की जाने गई थी। और अब 2020 में चीन से सुरुआत हुई कोरोना वाइरस की। अब इस बीमारी ने दुनिया भर के 95 से जादा देशों के 1,9,270 लोगों को संकर्मित कर दिया है। कोरोना वाइरस की वजह से अब तक करीब 4,000 लोग मारे गए हैं। वज्यानिकों ने यहां तक दावा किया है कि यह वाइरस इस साल के अंत तक खतम नहीं हो पाएगा। और साथ इसलिए ही WHO यानि World Health Organization ने इसे महामारी गोसित कर दिया है। इसलिए ऐसे समय में हमारी सुरक्षा अपने हाथों में है।